हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा 9 विज्ञान विषय के अध्याय 15 खाद्य संसाधनों में सुधार की इस क्लास में हार्दिक स्वागत है। हमने बाकी चैप्टर 1 से लेकर 14 तक के सभी चैप्टर्स की व्याख्या और उनके अभ्यास प्रश्नों को अच्छे से सॉल्व करा दिया है, तो वो क्लासेस आप चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हो। इस क्लास में हम अध्याय 15 की शुरुआत कर रहे हैं, खाद्य संसाधनों में सुधार। तो क्लास शुरू करने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा ले ताकि मेरी प्रत्येक क्लास की जानकारी आपको समय पर मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू कर रहे हैं हम फसलों के प्रकार से। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि फसल आखिर होती क्या है। तो जब एक बहुत बड़े लंबे चौड़े क्षेत्र में एक ही प्रकार की पौधे या बीज उगाए जाते हैं तो उसे फसल कहा जाता है। फिर से सुन ले, जब एक बहुत बड़े लंबे चौड़े क्षेत्र में या एक बहुत बड़े क्षेत्रफल में एक ही प्रकार के पौधे उगाए जाते हैं तो उसे फसल कहा जाता है। बात करें फसलों के प्रकार की, तो अलग-अलग उपयोग के आधार पर अलग-अलग प्रकार की फसलों का वर्गीकरण किया जाता है। जैसे बात करें सबसे पहले अनाज की, तो अनाज के अंदर हम गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा आदि को शामिल करते हैं। इनसे हमें क्या होता है? इनसे हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है, जिससे हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। दूसरा हम प्रकार बात करते हैं वो है बीज के रूप में। तो पौधों में पाए जाने वाले सभी बीज खाने योग्य नहीं होते हैं, यानी सभी प्रकार के जो पौधे हैं या जो फल है उनके अंदर पाए जाने वाले जो बीज है वो खाने योग्य नहीं होते। जैसे बात करें सेब का बीज, चेरी का बीज, ये खाने योग्य नहीं होते। अगर हम बात करें खाने वाले बीज की तो उसमें कौन सी फसलें आती है? सरसों हो गया, सोयाबीन हो गया, तिल हो गया, मूंगफली हो गया। ये कौन सी है? ये वो फसलें हैं जिनके बीजों का उपयोग हम खाने के रूप में करते हैं और इनसे हमें क्या प्राप्त होती है? इनसे हमें हमारे शरीर को वसा मिलती है। तीसरा बात करें दालों की, तो दालों की बात करें तो चना, मटर, जिसमें काला मटर हो गया, सॉरी काला चना, हरा चना, मसूर, ये सारे दालों के कुछ प्रकार हैं, यानी ये फसलें दालों में गिनी जाती है। इनसे हमें क्या प्राप्त होता है? इनसे हमें प्रोटीन प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? प्रोटीन प्राप्त होता है। आगे बात करें सब्जियों, मसालों और फलों की, तो सब्जी, मसालों और फलों से हमें क्या मिलता है? इनसे हमें विटामिन और खनिज लवण की प्राप्ति होती है।
जैसे फल बात करें तो आप सब जानते होंगे सेब, आम, चेरी, केला, तरबूज, ये सब किसके अंदर गिने जाते हैं? फलों की श्रेणी में गिने जाते हैं। फिर बात करें सब्जियों की, जैसे पालक, पत्तीदार सब्जियां, मूली, है ना, गाजर, ये सब क्या है? सब्जियां है। फिर बात करें मसालों की, जैसे मिर्च, काली मिर्च, हल्दी, ये क्या है? ये कुछ मसाले हैं। धनिया, जीरा, है ना, अजवाइन, जीरा, ये सब क्या है? ये सब मसाले हैं। फिर बात करें कुछ सारा वाली फसलों की, जो पशु पक्षियों के, पशुओं के लिए चारे के रूप में काम में आती है, जैसे जई और सूडान घास, ये पशुधन के चारे के रूप में क्या होती है? उपयोग में ली जाती है। तो ये कुछ फसलों के सामान्य प्रकार हैं, इसके बारे में आप भली भांति जानते भी हैं। आगे बढ़ते हैं। फसल चक्र। फसल चक्र का मतलब क्या है? फसल चक्र का मतलब है कि फसल को बोने से लेकर उसकी कटाई तक के बीच में जो एक संपूर्ण प्रक्रिया पाई जाती है, उस संपूर्ण प्रक्रिया को कहते हैं फसल चक्र, जिसमें उसकी जुताई, मिट्टी की जुताई, फिर बुआई, सिंचाई, खरपतवार हटाना, निराई गुड़ाई, है ना, फिर काटना, दवाई देना, भंडारण करना, ये सारी चीजें शामिल हैं। इस पूरे इस प्रक्रम को क्या कहा जाता है? एक फसल चक्र कहते हैं। मतलब कि जिन जिन चरणों से होकर एक फसल के उत्पादन की प्रक्रिया गुजरती है, उसे हम क्या कहते हैं? एक फसल चक्र कहते हैं। तो सभी फसलों को अपनी वृद्धि और जीवन चक्र के लिए अलग-अलग परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। जैसे बात करें तापमान की, नमी की, अलग-अलग दीप्ति काल यानी सूरज की रोशनी आदि की जरूरत होती है। यानी अलग-अलग प्रकार की फसलों के लिए जीवन चक्र की जो स्थितियां है वो भी अलग-अलग होती है। अलग-अलग फसलों के लिए तापमान की बात करें, नमी की बात करें, सूर्य की रोशनी की बात करें, तो उनकी अलग-अलग मात्रा में जरूरत होती है। फसलों का जो अगर मौसम के आधार पर वर्गीकरण की बात करें तो वो दो प्रकार की होती है, एक खरीफ की फसल और एक रबी की फसल। लेकिन आपको एक तीसरी फसल और देखने को मिलती है जिसे जायद की फसल भी कहते हैं, लेकिन अभी आपकी बुक में दो ही दी हुई है तो हम उन्हीं की चर्चा करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं खरीफ फसल की। तो ये फसल बरसात के मौसम में उगती है या बोई जाती है। कब? जून से अक्टूबर के मध्य। ठीक है, जैसे बात करें काला चना, हरा चना, चावल, सोयाबीन, धान, ये आदि जो फसलें हैं, ज्वार, है ना, ये सारी जो फसलें हैं, बाजरा, ये सब खरीफ की फसल है। दूसरी फसल की बात करें, ये है रबी की फसल। तो ये नवंबर दिसंबर में बोई जाती है और अप्रैल तक के महीने में काट ली जाती है। इसलिए इन्हें क्या कहते हैं? इसलिए इन्हें सर्दी की फसल कहते हैं। कौन सी फसल कहते हैं? सर्दी की फसल या सियालू फसल कहते हैं। जैसे अभी का जो मौसम चल रहा है, गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी, ये सारी क्या है? ये सारी रबी की फसलें हैं। और तीसरी फसल होती है जायद की फसल, जो गर्मियों के मौसम में बोई जाती है, जो मार्च अप्रैल में शुरू होता है और जून जुलाई तक चलती है, जिसमें खरबूज, तरबूज, अलग-अलग प्रकार की जो सब्जियां हैं वो सब जायद फसलों के अंतर्गत गिनी जाती है। ठीक है, तो ये फसलों के कुछ प्रकार है। आगे बात करें फसल उत्पादन में सुधार, यानी हम फसल उत्पादन के अंदर हम किन प्रक्रियाओं की मदद से या किन गतिविधियों की मदद से फसल उत्पादन में वृद्धि कर सकते हैं या उसमें सुधार ला सकते हैं। तो फसल उत्पादन में जो सुधार की प्रक्रिया है उसको मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। पहला, फसल की किस्मों में सुधार, यानी हमें फसल के लिए जिन बीजों का हम उपयोग कर रहे हैं सबसे पहले उन बीजों की किस्म, उन बीजों की क्वालिटी में हमें सुधार करना होगा। दूसरा, फसल उत्पादन प्रबंधन, फसल को उत्पादन करने की जो प्रक्रिया है उसमें हमें सुधार करना होगा। और तीसरा, फसल सुरक्षा प्रबंधन, फसल की सुरक्षा से संबंधित जो मैनेजमेंट है उसमें हमें इंप्रूवमेंट करना होगा। तो इन्हीं तीन चीजों का आगे हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार हम फसल की किस्मों में सुधार कर सकते हैं, किस प्रकार हम फसल उत्पादन प्रबंधन में सुधार कर सकते हैं और किस प्रकार हम फसल की सुरक्षा से रिलेटेड मैनेजमेंट में इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं फसल की किस्मों में सुधार। तो फसल की किस्मों में सुधार का जो कारक है, महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो है अच्छे और स्वस्थ बीज। क्या है? किसी भी फसल के उत्पादन में जो सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है वो होता है अच्छे और स्वस्थ बीजों का। तो अच्छे और स्वस्थ बीज हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो उसके लिए जो प्रक्रिया यूज की जाती है वो होती है संकरण। कौन सी प्रक्रिया होती है? संकरण। इसमें क्या होता है? इसमें विभिन्न आनुवांशिक गुणों वाले पौधों के बीच में संकरण करके उन्नत बीजों वाले या उन्नत किस्मों वाले पौधे तैयार करने की जो ये प्रक्रिया है इसे क्या कहा जाता है? इसे संकरण कहा जाता है। यानी अलग-अलग किस्म के पौधों के बीच में संकरण करा के एक उन्नत किस्म का अलग बीज तैयार किया जाता है या अलग पौधा तैयार किया जाता है जिसमें उत्पादन क्षमता बहुत ही अच्छी होती है। उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? संकरण कहते हैं, जिसके जरिए दो या दो से अधिक पौधों के आनुवंशिक गुणों को किसी एक पौधे में मिला दिया जाता है। ठीक है, अब फसल की गुणवत्ता में जो वृद्धि करने वाले कारक हैं वो कौन-कौन से हैं? उच्च उत्पादन। उच्च उत्पादन का मतलब क्या है? जो फसल की गुणवत्ता में वृद्धि करते हैं। उच्च उत्पादन का मतलब है प्रति एकड़ फसल की उत्पादकता बढ़ाना।
उच्च उत्पादन का मतलब क्या है कि प्रति एकड़ जो फसल की उत्पादन क्षमता है उसको क्या करना, बढ़ाना। पहले जैसे समझ लीजिए प्रति एकड़ से पांच बोरी अनाज होता था, तो पांच बोरी से बढ़ाकर सात, आठ, दस बोरी पैदा करना, वो क्या है, उच्च उत्पादन है। फिर है उन्नत किस्में। तो उन्नत किस्में फसल उत्पादन की गुणवत्ता प्रत्येक फसल में क्या होती है, भिन्न होती है। दाल में प्रोटीन की गुणवत्ता को देखा जाता है, तिलहन में तेल की गुणवत्ता को देखा जाता है, फल और सब्जियों में उसके संरक्षण को कितने समय तक वो सुरक्षित रह सकती है उसको देखा जाता है। तो अलग-अलग फसलों की जो उन्नत किस्में हैं वो उनकी अलग-अलग गुणवत्ता के आधार पर निर्धारित की जाती है। अलग-अलग फसलों में अलग-अलग प्रकार की विशेषताओं के आधार पर अलग-अलग किस्मों की जरूरत होती है। जैसे अगर हम दाल का चयन कर रहे हैं तो हम देखेंगे कि ऐसी कौन सी दाल है जिसमें प्रोटीन ज़्यादा मात्रा में उपलब्ध है। अगर हम तिलहन की बात करें तो हम ऐसे बीज का सिलेक्शन करेंगे जिनसे तेल की मात्रा ज़्यादा उत्पन्न होती हो। फलों और सब्जियों की बात करें तो ऐसे बीज का चयन करेंगे जो लंबे समय तक सुरक्षित रह सके, है ना। तो ये कुछ कारक है जो फसल की गुणवत्ता को प्रभावित करते हैं। आगे बात कर रहे हैं जैविक और अजैविक प्रतिरोधकता। ये भी किससे संबंधित है, फसलों की किस्मों में सुधार से। मतलब क्या हुआ कि जैविक और अजैविक जो प्रतिरोधकता है, यानी जिस फसल या जिस बीज का हम चयन कर रहे हैं उसमें जैविक और अजैविक घटकों के प्रति कितनी प्रतिरोधकता है, है ना, उनको सहन करने की क्षमता कितनी है, उस आधार पर भी हम बीज का चयन करते हैं। अगर हम बात करें जैविक कारकों की, तो जैविक कारक में रोग, अलग-अलग तरह के रोग, कीट, निमेटोड आदि शामिल है। बात करें अजैविक की, तो इसमें सूखा, क्षारता, जल क्रांति, गर्मी, ठंड, पाला परिस्थितियों के कारण फसल उत्पादन क्या हो सकता है, कम हो सकता है। तो इन परिस्थितियों को सहन कर सकने वाली फसल की हानि क्या होती है, कम होती है। तो हमें ऐसे बीजों का चयन करना चाहिए जो इस प्रकार की परिस्थितियों में भी क्या हो सके, उच्च उत्पादन की क्षमता दे सके, है ना। यानी ऐसी परिस्थितियों में भी वो उस बीज से हमें उच्च उत्पादन या अच्छा उत्पादन प्राप्त हो सके। और जो फसलें इस प्रकार की परिस्थितियों को सहन कर पाएगी उनसे उत्पादन क्या होगा, उनसे उत्पादन ज्यादा होगा। अगला है व्यापक अनुकूलता। अगला बिंदु क्या है, व्यापक अनुकूलता। इसका मतलब क्या है कि हमें ऐसी फसल वाली किस्मों का विकास करना चाहिए जो व्यापक अनुकूलता को दर्शाती हो। मतलब कि जो पर्यावरण में होने वाले विभिन्न परिवर्तनों के प्रति अपने आप को क्या कर सकती हो, अनुकूलित करने में सक्षम हो। तो व्यापक अनुकूलता वाली किस्मों का विकास करना विभिन्न पर्यावरणीय परिस्थितियों में फसल उत्पादन को स्थायी करने में क्या होगा, सहायक होगा। यानी एक ही किस्मों को विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न जलवायु में उगाया जा सकता है। यानी हमें ऐसी किस्म या ऐसी बीजों का चयन करना चाहिए या ऐसे बीजों का उत्पादन करना चाहिए जो अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग जलवायु के आधार भी, आधार पर भी उत्पादन देने में क्या हो, सक्षम हो। यानी कि किसी एक क्षेत्र विशेष में केवल वो सीमित नहीं हो, बल्कि किसी भी क्षेत्र में अगर उन्हें बोया जाए तो वो प्रत्येक क्षेत्र में उत्पादन अच्छे तरीके से देने की क्या रखते हो, क्षमता रखते हो। अगला है ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण, मतलब चारे वाली फसलों के लिए लंबी और सघन शाखाएं क्या है, ऐच्छिक गुण है। यानी हमें जैसी जरूरत है, जैसे गुणों वाली चीजों की जरूरत है, जैसे बात करें हम फसलों की जो चारे के लिए यूज होती है तो उसकी क्या जरूरत होगी कि उसकी हाइट लंबी होनी चाहिए, उसके ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांच होनी चाहिए। तो इस प्रकार जो सस्य विज्ञान वाली किस्में हैं वो क्या होती है, अधिक उत्पादन प्राप्त करने में सहायक होती है। यानी हमें जैसी जरूरत है, जैसे गुणों वाली फसल की जरूरत है, अगर वह उस हिसाब से उत्पादन दे रही है तो निश्चित रूप से ऐसी किस्में क्या होगी, ऐसी किस्में अधिक उत्पादन देने में सक्षम होगी। ठीक है, जैसे बात करें दाल वाली फसल की, तो हम क्या चाहेंगे कि उसकी ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचेस हो, फलियों का निर्माण हो, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा फली आए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा दाल मिले। तिल वाली बात करें तिलहन फसल की, तो हम वही देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा फलियां लंबी हो और ज़्यादा से ज़्यादा उनकी फलियों की संख्या हो, ताकि उनमें तिलों की संख्या क्या हो, अधिक से अधिक हो। तो ये क्या है, ऐच्छिक सस्य विज्ञान गुण है। यानी जैसे हम ऐच्छिक गुण चाह रहे हैं वैसी क्वालिटी उसमें होनी चाहिए। अब बात कर रहे हैं फसल उत्पादन में सुधार, और हम किन तरीकों से कर सकते हैं। किसानों के द्वारा विभिन्न प्रकार की तकनीक इस्तेमाल की जाती है जिससे फसल के उत्पादन में क्या होती है, वृद्धि होती है। वे कौन कौन सी है, पोषक प्रबंधन, सिंचाई और फसल को उगाने के तरीके या फसल पैटर्न। पोषक प्रबंधन का मतलब उन्हें समय समय पर किस प्रकार खाद बीज दिया जा रहा है, उनकी सिंचाई किस तरह की जा रही है और फसलों को उगाने का तरीका क्या है, ये चीजें भी मायने रखती है फसल उत्पादन में। अब हम इनको पढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पोषक प्रबंधन की। तो दूसरे जीवों की तरह पौधों को भी वृद्धि हेतु कुछ तत्वों या पोषक पदार्थों की क्या होती है, आवश्यकता होती है। और इन तत्वों को हम क्या कहते हैं, पोषक तत्व कहते हैं। मतलब जैसे सजीवों को अपने शरीर की उचित वृद्धि और विकास हेतु पोषक तत्व, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, जल, खनिज लवण की जरूरत होती है, ठीक उसी तरह पौधों को भी अपनी प्रॉपर वृद्धि और विकास हेतु कुछ पोषक तत्व या कुछ तत्वों की जरूरत होती है, जिन्हें क्या कहते हैं, पोषक तत्व। जैसे कार्बन, पानी से हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और अन्य लगभग तेरह पोषक तत्व कहाँ से प्राप्त होते हैं, मिट्टी से प्राप्त होते हैं। और पौधों को ज्यादातर जो पोषक तत्व प्राप्त होते हैं वो कहाँ से होते हैं, हवा से या तो या पानी से या मिट्टी से इन पोषक तत्वों की प्राप्ति होती है पौधों को। ठीक है, अब पोषक तत्वों को उनकी मात्रा के आधार पर दो भागों में बांटा गया है। यानी पेड़ पौधों को जिस आधार पर उनकी जरूरत होती है उस मात्रा के आधार पर पोषक तत्वों को दो कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। पहला है बृहत पोषक तत्व। जैसा नाम से पता चल रहा है बृहत, बृहत का मतलब ज्यादा, यानी जिन पोषक तत्वों की पौधों को अधिक मात्रा में जरूरत होती है ऐसे पोषक तत्व बृहत पोषक तत्व कहलाते हैं। जैसे नाइट्रोजन, Phosphorus, potassium, calcium, magnesium, sulphur, ये वो पोषक तत्व है जिनकी पौधों को अधिक मात्रा में जरूरत होती है। तो ऐसे पोषक तत्वों को, ऐसे पोषक तत्वों को बृहत पोषक तत्व कहा जाता है। दूसरी कैटेगरी है सूक्ष्म पोषक तत्व। जैसा नाम से पता चल रहा है कि वे पोषक तत्व जिनकी पौधों को आवश्यकता बहुत ही कम होती है या न के बराबर होती है, जैसे लोह तत्व, manganese, boron, zinc, copper, molybdenum, chlorine etcetera. ये कुछ तत्व है जिनकी पौधों को कम मात्रा में आवश्यकता होती है, इसी कारण इन्हें सूक्ष्म पोषक तत्व कहा जाता है। अगला है खाद्य और उर्वरक। तो मिट्टी की गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए खाद और उर्वरक की भी क्या होती है, बहुत अधिक मात्रा में जरूरत होती है। फलस्वरूप फसल की उपज में भी क्या होती है, हमें वृद्धि देखने को मिलती है। सबसे पहले बात कर रहे हैं खाद की। आखिर खाद क्या होता है, है ना, खाद क्या होता है? तो यह एक कार्बनिक पदार्थ का अच्छा स्रोत है। किसका? कार्बनिक पदार्थों का। ये थोड़ी मात्रा में मिट्टी को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। ठीक है, यानी ज्यादा मात्रा में तो पोषक तत्व नहीं प्रदान करते, लेकिन थोड़ी मात्रा में जरूर पोषक तत्व प्रदान करते हैं। ये किससे बनते हैं? तो ये प्राणी के उत्सर्जित पदार्थ, मलमूत्र या अपशिष्ट से क्या होते हैं, बनते हैं, तथा पौधों के अपशिष्ट के अपघटन द्वारा भी तैयार किए जाते हैं। यानी पौधों के सड़ने गलने से किसका निर्माण होता है, खाद का निर्माण होता है। ठीक है, अब बात कर रहे हैं खाद के विभिन्न प्रकार। तो खाद अलग-अलग कैटेगरी के होते हैं। जैसे बात करें, सबसे पहला प्रकार है वो है कंपोस्ट खाद। कंपोस्ट खाद का मतलब क्या होता है कि पौधों और उनके अवशेष पदार्थों, पौधों और उनके अवशेष, साथ ही कूड़े, करकट, पशुओं के गोबर, मनुष्य के मलमूत्र आदि कार्बनिक पदार्थों को जीवाणुओं तथा कवकों की क्रिया के द्वारा खाद रूप में बदलना क्या कहलाता है, कंपोस्टिंग कहलाता है। ठीक है, पौधों और उनके अवशेष पदार्थ, कूड़ा करकट, सब्जी वगैरह के छिलके, है ना, फल फलों के छिलके वगैरह, पशुओं का गोबर, मलमूत्र, उसी तरह मनुष्य के मलमूत्र आदि का जीवाणुओं और अन्य कवकों के द्वारा, बैक्टीरिया के द्वारा क्या किया जाता है, अपघटन किया जाता है और उनको खाद के रूप में बदला जाता है। इसे क्या कहा जाता है, कंपोस्ट खाद कहा जाता है और इस प्रक्रिया को कंपोस्टिंग कहा जाता है। दूसरा प्रकार है वो है वर्मी कंपोस्ट खाद। तो जब कंपोस्ट को केंचुए के उपयोग से तैयार करते हैं, जब कंपोस्ट को किसके उपयोग से, केंचुए के उपयोग से, वर्मी का मतलब होता है केंचुए, तो केंचुए के उपयोग से तैयार करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, उसे वर्मी कंपोस्ट कहते हैं।
इसी कारण केंचुओं को कृषकों का मित्र एवं भूमि के क्या कहते हैं? भूमि की आंत कहते हैं। यह आपको प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि केंचुओं को कृषकों का मित्र क्यों कहा जाता है? क्योंकि केंचुओं की मदद से किसका निर्माण किया जाता है? वर्मी कंपोस्ट का निर्माण किया जाता है। ठीक है, इस कारण से केंचुओं को क्या कहा जाता है? कृषकों का मित्र कहा जाता है। तीसरा है हरी खाद। तो फसल उगाने से पहले खेतों में कुछ पौधे जैसे पटसन, मूंग तथा ग्वार उगा देते हैं और तत्पश्चात उन पर हल चलाकर खेत की मिट्टी में क्या कर देते हैं? उन्हें मिला देते हैं। ये पौधे ये पौधे हरी खाद में क्या होते हैं? परिवर्तित हो जाते हैं, जो मिट्टी को नाइट्रोजन और फास्फोरस क्या करते हैं? फास्फोरस की आपूर्ति कराने में क्या होते हैं? सहायक होते हैं। तो ये खाद के विभिन्न प्रकार थे। आगे बात कर रहे हैं उर्वरक की। तो उर्वरक कहाँ तैयार किए जा रहे हैं? ये कारखानों में कृत्रिम रूप से तैयार किए जाते हैं और ये रासायनिक पदार्थों के इस्तेमाल से क्या होते हैं? बनाए जाते हैं, यानी केमिकल्स की मदद से बनाए जाते हैं। और इनमें अत्यधिक मात्रा में पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम मौजूद होते हैं। उर्वरक आसानी से पौधों के द्वारा क्या कर लिए जाते हैं? अवशोषित कर लिए जाते हैं, क्योंकि ये पानी में कैसे होते हैं? ये पानी में घुलनशील होते हैं। ठीक है, आगे बात कर रहे हैं खाद और उर्वरक में अंतर, कि इन दोनों में अंतर क्या होता है। अगर हम बात करें खाद की, तो ये मुख्य रूप से कैसे होते हैं? कार्बनिक होते हैं, जबकि उर्वरक कैसे होते हैं? ये अकार्बनिक होते हैं। ठीक है, खाद किससे बने होते हैं? ये प्राकृतिक पदार्थों से बने होते हैं, जबकि उर्वरक रासायनिक पदार्थों से मिलकर बनते हैं। खाद में पोषक तत्व कम मात्रा में होते हैं, वही उर्वरक में अत्यधिक मात्रा में क्या होते हैं? पोषक तत्व होते हैं। खाद कैसी होती है? सस्ती होती है और इसे घर अथवा खेत या मैदानों में आसानी से बनाया जा सकता है। वही उर्वरक महंगे होते हैं और इनका निर्माण केवल फैक्ट्रियों में ही किया जा सकता है। खाद धीरे धीरे पौधे द्वारा अवशोषित किए जाते हैं, क्योंकि ये पानी के अंदर कैसे होते हैं? अघुलनशील होते हैं। वही उर्वरक आसानी से फसल को उपलब्ध हो जाते हैं, क्योंकि ये पानी के अंदर कैसे होते हैं? घुलनशील होते हैं। फिर खाद का आसानी से भंडारण और स्थानांतरण किया जा सकता है, लेकिन उर्वरकों का भंडारण और स्थानांतरण सरल विधि से नहीं किया जा सकता है। ठीक है, आगे बात कर रहे हैं हम सिंचाई की। तो सिंचाई क्या होता है? फसलों को समय समय पर जो जल प्रदान करने की प्रक्रिया है उसे हम क्या कहते हैं? सिंचाई कहते हैं। यानी समय समय पर फसलों में जो पानी दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? सिंचाई कहते हैं। अब सिंचाई के तरीकों की बात करें तो सिंचाई के लिए अलग अलग तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है। प्राचीन समय में ज्यादातर किसका उपयोग किया जाता था? कुएं का। ठीक है, कुएं कितने प्रकार के होते हैं? ये साधारणतः दो प्रकार के होते हैं, एक खुदे हुए कुएं या खोदे हुए कुएं, जहां से पानी बैलों के उपयोग द्वारा पहले निकाला जाता था जिसे रहट कहते थे, और वर्तमान में विद्युत मोटर या पंप के द्वारा निकाला जाता है।
दूसरा प्रकार है, वो है नलकूप, जिसे हम आजकल बोरवेल कहते हैं साधारण भाषा में। तो नलकूप में बहुत नीचे पानी होता है, जिससे सिंचाई होती है और मोटर पंप के इस्तेमाल से पानी को क्या होता है, बाहर की ओर निकाला जाता है। दूसरा सिंचाई का साधन क्या है प्रमुख आज के समय में, वो है नहरें। इनमें पानी एक या अधिक जलाशयों अथवा नदियों से आता है, ठीक है, और मुख्य नहर से कई शाखाएं निकाली जाती है जो विभाजित होकर खेतों में सिंचाई का काम करती है। फिर नदी उन्नयन प्रणाली, इस प्रणाली में क्या होता है, पानी सीधे ही नदियों से पंप के द्वारा इकट्ठा कर लिया जाता है और इस सिंचाई का उपयोग नदियों के जो पास में खेत मौजूद होते हैं उनके लिए क्या होता है, लाभदायक होता है। यानी नदियों के अंदर ही विद्युत मोटर या पंप को डाल दिया जाता है और वहां से सीधे पानी की सप्लाई खेतों में की जाती है। अगला है तालाब। तो आपत्ति के समय प्रयोग में आने वाले वे छोटे तालाब, छोटे जलाशय होते हैं जो छोटे से क्षेत्र में पानी का क्या करते हैं, संग्रह करते हैं। और आज भी कई क्षेत्रों में तालाबों के पानी का उपयोग सिंचाई के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये कुछ स्रोत हैं सिंचाई के जहां से पानी को खेतों के लिए उपलब्ध कराया जाता है। अब बात करें पानी के संरक्षण की, तो वर्षा के पानी को सीधे किसी टैंक में सुरक्षित एकत्रित कर लिया जाता है और बाद में इस्तेमाल के लिए ये बाद में ये इस्तेमाल कर लिए जाते हैं और साथ ही साथ ये मृदा अपरदन की समस्या को भी क्या करते हैं, दूर करते हैं। पानी का संरक्षण का मतलब है कि वर्षा के समय में वर्षा के पानी को सीधे टैंकों में क्या कर लिया जाता है, सुरक्षित कर लिया जाता है और बाद में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही साथ ये महत्वपूर्ण क्यों है, क्योंकि ये मृदा अपरदन की समस्या को भी रोकते हैं। जैसे बात करें वर्षा जल संग्रहण की, तो जैसे आज भी राजस्थान के कई सारे क्षेत्रों में पृथ्वी पर गिरने वाले वर्षा जल को रोक लिया जाता है और भूमि में रिसने के लिए तैयार किया जाता है। यानी छतों पर क्या किया जाता है, छतों पर जो वर्षा जल मौजूद होता है उसको पाइपों की सहायता से भूमि के टैंक के अंदर इकट्ठा किया जाता है और उसे बाद में क्या किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार की जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, वर्षा जल संग्रहण कहलाती है, जिसमें वर्षा के जल को क्या किया जाता है, लंबे उपयोग हेतु संग्रह संग्रहित किया जाता है ताकि बाद में इसका उपयोग किया जा सके। अगला बात कर रहे हैं हम टॉपिक, वो है फसल पैटर्न। फसल पैटर्न का मतलब है कि फसलों की वृद्धि हेतु अलग-अलग प्रकार के तरीके क्या होते हैं, अपनाए जाते हैं, जिससे कि नुकसान कम से कम हो और उपज क्या हो, अधिक से अधिक हो। जैसे फसल पैटर्न के कुछ तरीके हैं, पहला है मिश्रित खेती, दूसरा अंतरा फसलीकरण और तीसरा है फसल चक्र। अब देखो मिश्रित खेती क्या होती है कि दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ उगाना, एक ही भूमि पर एक साथ उगाना की ये जो प्रक्रिया है वो क्या कहलाती है, मिश्रित खेती कहलाती है। जैसा नाम से पता चल रहा है, मिश्रित खेती, मिक्सचर एग्रीकल्चर या मिक्स एग्रीकल्चर, जिसमें दो या दो से अधिक फसलों को हम एक ही भूमि पर एक साथ उगाते हैं, है ना। जैसे गेहूं और चना को एक साथ में उगा दिया, गेहूं और सरसों को एक साथ में उगा दिया, मूंगफली और सूरजमुखी को एक साथ उगा दिया। तो इस प्रकार की खेती क्या कहलाती है, मिश्रित खेती। अब मिश्रित खेती मिश्रित फ़सल की खेती करने से जो हानि होने की संभावना है वो क्या हो जाती है? कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगर कोई एक फ़सल नष्ट भी हो गई तो फिर भी फ़सल उत्पादन की क्या होती है? आशा बनी रहती है कि भाई दूसरी फ़सल आ जाएगी। और अगर उसी भूमि पर एक ही फ़सल बोते और अगर किसी कारण से वो खराब होगी या नष्ट होगी तो ऐसी स्थिति में हम दूसरी फ़सल की प्राप्ति नहीं कर सकते थे। लेकिन अगर हमने एक ही खेत में दो या तीन फ़सल उगा दी और बाई चांस उनमें से अगर एक फ़सल खराब भी होगी तो हमें बाकी दो फ़सलों के उत्पादन की आशा बनी रहती है। ठीक है? तीसरा है अंतरा फसलीकरण अंतरा फसलीकरण क्या होता है कि हम दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक फ़सलों को एक साथ एक ही खेत में किसी निर्दिष्ट पैटर्न पर उगाते हैं। यानी एक पैटर्न को फॉलो करके हम दो या दो से अधिक फ़सलों को एक साथ उगाते हैं। जैसे कुछ पंक्तियों में एक प्रकार की फ़सल और दूसरे एकांतर में दूसरी पंक्तियों में दूसरी प्रकार की फ़सल। जैसे हमने चार लाइन कर ली सोयाबीन की, चार लाइन कर ली मक्का मक्का की, तो हमने क्या किया, मैं मिश्रित खेती तो की है लेकिन एक पैटर्न पर की है, तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं अंतरा फसलीकरण। और केवल अगर हमने दो या दो से अधिक फ़सलों को मिक्स में उगाया है तो उसे हम कहेंगे मिश्रित खेती। ये दोनों में अंतर है थोड़ा, ठीक है। जैसे सोयाबीन और मक्का, बाजरा और लोबिया, ये क्या है, ये कुछ अंतरा फसलीकरण के उदाहरण है कि इन फ़सलों को हम एक साथ क्या कर सकते हैं, एक निश्चित पैटर्न पर उगा सकते हैं। अगला है फ़सल चक्र। तो फ़सल चक्र का मतलब क्या है कि किसी खेत में क्रमवार पूर्व नियोजित कार्यक्रम के अनुसार विभिन्न फ़सलों के उगाने को क्या कहते हैं, फ़सल चक्र कहते हैं। मतलब जैसे एक समय में हमने ये फ़सल बो दी, दूसरी बार ये बोएँगे, तीसरी बार ये बोएँगे, ये बार बार एक जैसी फ़सल को हम रिपीट नहीं करते, उसकी बजाय हम अलग अलग फ़सल को एक ही भूमि पर क्या करते हैं, उत्पादित करते हैं। क्योंकि अलग बार बार एक ही खेत में एक ही प्रकार की खेती की जाती है तो एक ही प्रकार के पोषक तत्व मृदा से फ़सल द्वारा क्या कर लिए जाते हैं, प्राप्त कर लिए जाते हैं। उसके बाद उस पोषक तत्वों की उस जगह पर क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। और बार बार मृदा से पोषक तत्व फ़सल द्वारा प्राप्त करने पर एक ही प्रकार के पोषक तत्व क्या हो जाते हैं, उस मृदा से समाप्त हो जाते हैं। अतः हमें एक ही भूमि पर अलग अलग प्रकार की खेती अलग अलग समय के लिए करनी चाहिए। जैसे हमने एक बार सरसों बो लिया, एक बार गेहूँ, तो अब की बार हम किसी दूसरी फ़सल को उगाएँगे ताकि जो मृदा में पोषक तत्व है उनकी मात्रा बनी रहे। इससे फायदा क्या है कि मिट्टी की गुणवत्ता बनी रहती है, ये कीट और खरपतवार को भी नियंत्रित करते हैं। और एक बार मिट्टी को उपजाऊ बनाने के बाद कई प्रकार की फ़सल को हम सुचारू रूप से क्या कर सकते हैं, उगा सकते हैं। ये किसके फायदे हैं, ये फ़सल चक्र के फायदे हैं। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं। अगली क्लास में हम इसके आगे के टॉपिक को चर्चा करेंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ आज हमने जो भी टॉपिक पढ़े हैं वो आपको अच्छे समझ में आए होंगे। बिल्कुल सरल पाठ था। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। प्लीज लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।